नमस्कार मैं डॉक्टर रश्वी पांटे एक होमेपैथिक फिजीशन हूँ पिछले वीडियोज में मैंने जीवन की विभिन अवस्थाओं में होमेपैथिक दवात थाइराडिनम किस तरह से काम करती है किन कंडिशन्स में काम करती है उसके विशय में जानकारी दी थी अब मैं प्रिगनेंट लेडि की समस्याओं को थाइराडिनम कैसे ठीक करती है इसके विशय में जानकारी देने जा रही हूँ साथ में जब महिला रजो निवरती की अवस्था में आती है तो उसकी शारिरिक और मानसिक परिशानियों को होमेपैथिक दवा कैसे नियंतरित करती है उसके बारे में भी जानकारी दूँगी विभिन जटिलताओं का सामना करते हुए गर्भवती महिला बच्चे को जन्म देती है ऐसे में गर्भावस्था के समय विकारों के लिए शक्तिक्रत थाईराडिनम दवा से बहतर कोई अन्न दवा नहीं है क्योंकि यह फीटस अर्थाद भूण के रक्षा के लिए और विक विकास के लिए आवश्यक है मां के शरीर की लैंट्स लीड रोल में आ जाती है गर्भधारण के साथ ही मां की मेटाबॉलिज्म बढ़ने लगती है तब इन सब के कौडिनेशन में कहीं न कहीं गर्भडी की संभावना हो सकती है यह दवा उन विभिन कारणों को सुधारती रूठी है जो इसप्ष्ट प्रगट नहीं होते हैं और गरभा वस्था में भ्रूण अर्थात्फीटस के विकास में बाधा डालते हैं फ güsw compr कारण बनते हैं किसी महिला का पहले तीन महिने में यदि बार-बार गरभ पात हो जाता है अथ्वा समय से पहले ही डिलीवरी हो धारईडिनम 30 को शुरुवात के महीने में बार-बार देने से यह गरवपात को रोकती है Normally uterus एंटिवर्टेट पोजीशन में होता है परन्तु जब uterus डिट्रोवर्टेट पोजीशन में होता है तब कई बार गरवपात की इस्थिति उतपन हो सकती है ऐसे में प्रगनेंट लेडी में जब धीमी गती से रक्तकार रिसाव हो रहा हो और threatened abortion की इस्थिती हो तब थाराइडिनम प्रभावी धंग से इस इस्थित को कंट्रोल कर लेती है जहां गरपात का इतिहास हो परंतु कारण इसपश्ट ना हो थाराइडिनम को constitutional indicated remedy मान कर देते हैं इसका कारण यह है कि यह लेडी जिसने pregnancy धारण तो कर ली है परंतु वह बरकरार नहीं रख पा रही है उसमें इतनी शमता नहीं है कि वह गरपात को रोक सके यह उसके body की tendency बन गई है तो यहां पर थाराइडिनम देना उचित है बच्चे के जन्व के बाद प्रसूता को यदि लंबे समय तक रक्त श्राव होता रहे या कुछ दिन बीतने के बाद सामाने मासिक श्राव शुरू हो जाए शिश को इस्तनपान कराने के दौरान इस्तरी में अनीमित रक श्राव होने का कोई मैकेश काउस नहीं होना चाहिए इंस्ट्रमेंटल कॉष नहीं होना चाहिए रग्हिश कि महिलाओं में रगह निवरत्त मीनो पाुस एक प्रांजिशन फेश होती है जिसमें मासिक धर्म चक्र का धीरे-धीरे समाप्त हो जाना होता है एक समय ऐसा आता है जब मासिक श्राव मासिक धर्म चक्र बंद हो जाता है यह अवस्था ज्यादा तर 45-55 वर्ष तक की उम्र की महिलाओं में मिलती है वे इस अवस्था से गुजरती है रजर निब्रति की अवस्था में ovarian follicle का काम समाप्थ हो चुका होता है fertility को बरकरार रखने वाले estrogen hormone का इस्तर रक्त में कम होता चला जाता है इस परिवर्तन काल को हम perimenopausal stage कहते हैं इसमें इस्तरियों की शरीर की इस्तित में परिवर्तन दिखाई पढ़ने लगता है उनकी भावनात्मक सम्वेदन शीलता में भी बढ़ोतरी हो जाती है मांसिक रूप से इस्तिरता के साथ उनकी social activities भी प्रभावित होती है यह अवस्था कई वर्षों तक बनी रह सकती है मीनopausal stage में क्या होता है किस तरह के लक्षण आते हैं उन्हें जान लेते हैं पहला लक्षण most common hot flushes का आना hot flush जिसमें चहरे, गर्दन और छाती में गर्मी की अचानक तेज लहरें से उठती है अक्सर इसकिन बेहद गरम हो जाती है पसीना भी आता है दिल की धड़कन बढ़ जाती है और अन्य तरह की शारिरिक परशानिया भी तेजी से बढ़ती है वेजाईना में dryness आ जाती है नींद भी ठीक से नहीं आती अनिद्रा का रोग हो जाता है मनोदशा में क्रोध आना चुचड़ापन होना मूड स्विंग्स होना चिंता रहना अवसाद के लक्षण परिलक्षित होते हैं चक्कर भी आते हैं हार्ट अटैक का खत्रा पहले से अधिक हो जाता है पैल्विस की मशल्स में शक्ति कम हो जाती है लोवर एब्डॉमन के और्गेंस जैसे यूट्रस या रेक्टम का नीचे की ओर खिसकने की संभावना बढ़ जाती है हड्डियों में बोन टैंस्टी कम होने से औस्टियो पॉरसिस और फ्रेक्चर होने की संभावनाएं भी बढ़ जाती है आर्थ्राइटिस के सिंटम्स इस दोरान तेजी से बढ़ते हैं मसल्स लैक्स हो जाती है शरीर में फूलापन या मोटापा दिखाई पड़ता है होमेपैथी में थाराइडिनम लकेसिस की भात मीनो पॉस की स्टेज में बड़ी लाबकारी है थाराइडिनम लकेसिस की कॉंप्लिमेंटरी रेमेडी भी है जब लकेसिस उतना अच्छा काम नहीं करती दिखाई दे रही हो या आंशिक आराम ही दिला रही हो तब थाराइडिनम को फालो करें यूट्राइन इनर्शिया प्रसों के दौरान सामान गर्भाशय में निश्चित अवधी और अंतराल में डियूरेशन और इंटर्वल में कॉंट्रेक्शन्स और रिलेक्शेशन्स होते हैं इसमें नर्व इंपल्स का प्रभाव यूट्राइन मसल्स को भरपूर शक्ती के जडवत हो जाता है इस्तिर हो जाता है इसे यूट्राइंन इनर्शिया कहते हैं यह जड़ताihat primary और secondary दो तरहें की होती है primary यूट्राइन इनर्शिया में शुरू से ही गर्भाश कमजोर होता है उसमें प्रापर संकुचन नहीं होता वहीं सेकेंडरी यूट्राइन इनर्शिया में शुरू में तो गर्भाश का संकुचन सामानने होता है परन्तु कुछ अवधी बीत जाने के बाद वह रुक जाता है ऐसे में थाराइडिनम गर्भाश के संकुचन को और सर्विक्स के फैलने को डायलेटेशन में मदद करती है ऐसी इस्थिति में प्रिग्नेसी के आखरी महिने के हर सपता हमें एक बार कम शक्ति की थाराइडिनम का उपयोग किया जाना चाहिए पहली बार गर्भधारण करने वाली इस्थियों प्राइमी पैरा में और कई बार गर्भधारण करने वाली नर्वस हिस्टिरिकल मर्टी पैरा इस्थियों में यह गर्भाश की जड़ता को रोकने के लिए उपयुक्त दवा है ट्रबर्ड प्रेक्नेंसी कष्ट दायक गर्भावस्था की इस्थिति में एदिस्त्री के शरीर में विशाक्तता टॉक्सीमय के लक्षण दिखाई पड़ें जैसे कि उल्टी आना चक्कर आना विज्वल डिस्ट्रबेंसेज होना धड़कन बढ़ जाना सांस की तकलीफ हो सामान उल्टी को भी अच्छे से नियंद्रित कर लेती है यह दवा प्री-इकलेंसिया और एकलेंसिया में भी लाभकारी है इसमें प्रीग्नेंसी के दरान या डिलीवरी के बाद दौरें आने लगते हैं जटकें आने लगते हैं ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ रहता है औ तो यह रुक भी सकता है पूरे शौक की डूरेशन को कम करने की छमता रखती है गर्भाशे की पल्टाव प्रक्रिया इन्वलूशन ओफ इट्रस इसका मतलब यह होता है कि प्रसव के उपरांद गर्भाशे अपनी वापस पुरानी अवस्था में लौटता है प्रसव के वाद सूध़ में रख ताल्पता के लक्षणन हो पैरों में सूजन हो या फिर पूरे शरीर में सूजन हो जन्र्लाइज एनसारका की स्टेज में तरह महिलाओं में असाध्य दस्त डायोरीया होने की कंडीशन में यह बड़ी उपकारी है इस तरह हम देखते हैं कि यह थाइवराइडिनम दवा फिजिकल और फिजोलोजिकल मैल एड़स्मेंट को दूर करती है ठीक करती है ओबेसिटी को कम करती है जहां पर प्रेगनेंसी के बाद या मीनोपॉस के बाद शरीर का वेट बढ़ कर देती है इसी चैनकारी के साथ अब यह वीडियो समाप्त करती हूं आपके अच्छे स्वास्त की कामना करती हूं धन्यवाद